Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one में आज हम रिसर्च एप्टीट्यूड का एक बहुत ही ज़्यादा important topic पढ़ेंगे जिसका नाम है हाइपोथीसिस थियोरी, यानी कि परिकल्पना क्या होती है। सो, रिसर्च के दौरान डिसीजन लेने के लिए हमें हमेशा परिकल्पना करनी होती है, जिसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स को आज के सेशन में मैं आपको क्लियर कर दूंगी।
स्टूडेंट्स, पेपर को क्वालिफाई करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप सभी एग्जामिनेशन के लेवल के हिसाब से तैयारी करें। एंड इसके लिए complete course मैं लेकर आई हूँ जहाँ पर डेली Live Lectures के साथ आपका पूरा सिलेबस तो कवर हो ही जाएगा, साथ ही टॉपिक वाइज MCQs और PYQs भी हम आपको देते हैं। नोट्स बनाने में बच्चों का बहुत समय बर्बाद होता है, इसीलिए आपको यहाँ पर हम PDF Notes देते हैं जिसकी मदद से आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो बिना अपना समय बर्बाद किए। साथ ही फुल सिलेबस Mock Test है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी रिवीजन के लिए। एंड ये 5000 MCQ क्वेश्चन बैंक में से मैं आपको गारंटी देती हूँ कि Paper 1 में 50 में से 35 प्लस क्वेश्चंस आपको यहाँ से जरूर देखने को मिलेंगे। न्यू बैच हमारा कमिंग मंडे से स्टार्ट होने वाला है। इस बैच के लिए और पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए आप या तो गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर कुछ फ्री कंटेंट के लिए भी आप Global Online App को डाउनलोड कर सकते हो ताकि आपको पता चल जाए कि कैसा ये कोर्स है और कैसे हम आपको सर्विसेज प्रोवाइड करवाते हैं। सर्च बार में कोर्स को सर्च कीजिए, कंटेंट पर जाओगे तो English Hindi bilingual separate courses आपके सामने आ जाएंगे जहां पर आपको यूनिट वाइज फोल्डर्स मिल जाते हैं। इसका ये फायदा है कि आप चाहो तो किसी भी यूनिट में MCQs या थियरी के जरिए अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो। एंड यकीन रखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स है जो कि आपको एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करने में मदद कर सकता है।
सो, सबसे पहले हम देखते हैं कि रिसर्च हाइपोथेसिस एग्जैक्टली होता क्या है। तो हाइपोथेसिस परिकल्पना करना, अब देखो इसको बोला जाता है अजम्पशन, यानी कि धारणा किसी चीज की अगर हम लेकर चलते हैं। एग्जाम्पल के साथ चीजों को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बताती हूँ कि मेरे पास कोई प्रॉब्लम है, मैं किसी बड़ी प्रॉब्लम में फंस चुकी हूँ, मैंने अपनी ही किसी ए नाम की फ्रेंड को वो प्रॉब्लम के बारे में बताया, उन्होंने मुझे बताया कि इस प्रॉब्लम से बाहर निकलने का ये रास्ता हो सकता है और आप सॉल्यूशन तक पहुंच जाओगे। यही प्रॉब्लम मैंने अपनी फ्रेंड बी के साथ भी डिस्कस की, उन्होंने मेरे को कोई और रास्ता बताया इसके सॉल्यूशन तक पहुंचने के लिए। तो ये क्या था, ये एक परिकल्पना थी, ये एक हाइपोथेसिस था। इन दोनों ने एक आइडिया लगाया, एक गेस किया कि अगर आप ये रास्ता ट्राई करोगे या फिर ये ट्रिक ट्राई करोगे तो इस प्रॉब्लम से बाहर आ सकते हो। तो वैसे ही रिसर्च के दौरान हम लोगों को परिकल्पना करनी बहुत जरूरी होती है। अब ये टॉपिक आप लोगों को सिलेबस में कहीं पर भी मेंशन नहीं मिलेगा, लेकिन परिकल्पना जो है रिसर्च के स्टेप्स के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट आता है टॉपिक, ठीक है। Hypothesis is an assumption that is made based on some evidences. So जो भी हमारे पास पहले के सबूत हैं उनके आधार पर ही हाइपोथेसिस किया जाता है। This is the initial point of any investigation that translates the research question into predictions. अब देखो आपके सामने रिसर्च से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम का solution आप लोगों को ढूंढना है तो आप लोग कहीं से तो शुरुआत करोगे। तो उसमें शुरुआत करने का पहला स्टेप, अब रिसर्च की प्रॉब्लम का, अब आप लोगों को अपनी रिसर्च शुरू करनी है तो उसके लिए कहीं से तो शुरू होना है। तो आप क्या करोगे, आप बोलोगे अच्छा ये प्रॉब्लम है, चलो सबसे पहले हम ये वाला स्टेप फॉलो करते हैं, यहाँ पर जाकर इनसे आइडिया लेते हैं। तो ये आपने क्या किया, परिकल्पना किया, प्रिडिक्ट करने आप यहाँ पर लग गए, भविष्यवाणी कहीं ना कहीं छोटे मोटे लेवल पर आप करने लगे। It include components like variables, population, relation between these variables, and research hypothesis is that that is used to test the relationship between two or more variables. Variable यहाँ पर कुछ भी हो सकते हैं, कोई पर्सन भी एक वेरिएबल हो सकता है, कोई प्लेस भी एक वेरिएबल हो सकता है, आपका कोई डेटा भी वेरिएबल हो सकता है। तो हाइपोथेसिस एक, दो या दो से ज्यादा वेरिएबल्स के बीच में रिलेशनशिप फाइंड आउट करने में भी आपको मदद करता है। सो ये हमने हाइपोथेसिस देख लिया। इसके बाद हाइपोथेसिस को टेस्ट क्यों किया जाता है, इसका परीक्षण, इसकी जांच क्यों की जाती है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। A good hypothesis does not conflict with any law of nature which is known to be true. A good hypothesis permits the application of deductive reasoning. इन स्टेटमेंट्स को एज इट इज रख लीजिए, ठीक है। एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि अच्छी परिकल्पना जो है वो निगमनात्मक तर्क के अनुप्रयोग की अनुमति देती है या नहीं देती है, तो आपका आंसर होना चाहिए ट्रू, वो बिल्कुल देती है, ठीक है। इसके अलावा अच्छे कैरेक्टरिस्टिक्स, अच्छे हाइपोथेसिस के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, तो हाइपोथेसिस जो भी परिकल्पना आप कर रहे हो वो क्लियर होना चाहिए, प्रिसाइज होना चाहिए और रिलायबल होना चाहिए, यानी कि स्पष्ट, सटीक और विश्वसनीय होना चाहिए। अब मान लीजिए कि मेरी किसी फ्रेंड ने मुझे solution तक पहुंचने का कोई आइडिया दिया, उस आइडिया में वो खुद भी श्योर नहीं थी या उनकी बातों से मुझे लग गया कि उनको खुद डाउट है, और दूसरी फ्रेंड थी कि वो हंड्रेड परसेंट श्योर थी उस solution को लेकर के, तो क्या होगा? तो वैसे ही रिसर्च के दौरान आप क्या कदम उठाने वाले हो, कहाँ जाने वाले हो, वो हाइपोथेसिस आपको मदद करता है। तो वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, आपका गोल सेट होना चाहिए कि अगर मैं ये स्टेप लेता हूँ रिसर्च में तो ये solution होगा। अगर इस solution के पहुंचने के बीच में मैं किसी प्रॉब्लम में भी फंस गया तो उस प्रॉब्लम से बाहर निकलने का भी मेरे पास कोई रास्ता होना चाहिए। ये सब चीजें क्लियर होनी चाहिए हाइपोथेसिस के दौरान। If the hypothesis is relational hypothesis, then it should be start, uh, stating the relationship between the variables. ठीक है, इसका नाम ही बताता है रिलेशनशिप। अगर वेरिएबल्स के बीच में, चरों के बीच में अगर संबंध बताता है, इसका मतलब ये क्या है, संबंध परक परिकल्पना है।
The hypothesis must be specific and should have scope for conducting more test. Hypothesis हमेशा आप लोगों का क्या होना चाहिए, विशिष्ट होना चाहिए और अधिक परीक्षण करने की गुंजाइश भी इसमें होनी चाहिए। The way of explanation of hypothesis must be very simple. कैसे आप हाइपोथेसिस कर रहे हो, अगर मल्टीपल हाइपोथेसिस आपके पास है, चार पांच हाइपोथेसिस हैं, उसमें से किसी एक या दो को सेलेक्ट करना है तो कैसे सेलेक्ट कर रहे हो, तो ये चीजें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, बिल्कुल सिंपल होनी चाहिए एंड अंडरस्टूड होना चाहिए। आपको खुद भी उसके बारे में पूरी समझ होनी चाहिए, हर एक फेज की समझ होनी चाहिए, और अगर आप वो चीज किसी को समझाते हो तो वो इजीली समझ जाए, ऐसा आपका हाइपोथेसिस होगा, तो वो एक अच्छे हाइपोथेसिस की के लक्षण माने जाते हैं। ये देखो एक क्वेश्चन है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ हाइपोथेसिस पे। Hypothesis should be capable of being tested. परिकल्पना का परीक्षण करने में सक्षम होना चाहिए, ठीक है। सो जहां पर भी हाइपोथेसिस का ऐसा हमें लगता है कि टेस्ट उसको अच्छे से किया जा सकता है तो वो एक गुड हाइपोथेसिस होता है। दूसरा है a good hypothesis can defy law of nature, ठीक है, कानूनों को चुनौती दे सकता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमने यहाँ पर ये स्टेटमेंट अभी पढ़ी कि ये क्या करता है, not conflict with law of nature, and इसमें बोला है can conflict with law of nature, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। तीसरा है hypothesis should be clear and precise, ये हमने अभी पढ़ा। A good hypothesis permits of the application of deductive reasoning. देखो अच्छा हाइपोथेसिस हमेशा डिडक्टिव रीजनिंग से जुड़ा हुआ होगा। जहां पर भी आपको अच्छी परिकल्पना और निगमनात्मक तर्क दोनों चीजें एक साथ में दिखेंगी तो डायरेक्टली आप उस करेक्ट आंसर पे जा सकते हो। Hypothesis should be unlimited in scope, unlimited नहीं होना चाहिए, एक सीमा होनी चाहिए उस चीज की। सो करेक्ट आंसर है A, C and D only. तो आई होप स्टूडेंट्स आप लोगों को क्लियर हो चुका है कि कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है डिफरेंट टाइप्स ऑफ हाइपोथेसिस। परिकल्पना के प्रकार छह होते हैं, simple, complex, directional, non directional, null, associative और कैजुअल हाइपोथेसिस। इसमें सबसे ज्यादा नल हाइपोथेसिस और आप लोगों का ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस पूछा जाता है, ठीक है। सो सबसे पहले हम देखते हैं नल हाइपोथेसिस क्या होता है। नल हाइपोथेसिस को एच जीरो लिखते हैं और ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एच ए या फिर एच वन लिखते हैं। तो ये एक कोड है, ठीक है। नल हाइपोथेसिस क्या होता है? नल का मतलब होता है खाली। सिंपल सी लैंग्वेज में नल को याद रखोगे खाली, ठीक है। अशक्त परिकल्पना इसको हिंदी में बोला जाता है। So null hypothesis states that there is no significant relationship between two variables. ये बोलता है दो वेरिएबल्स के बीच में कभी भी रिलेशनशिप नहीं होता है। इसमें ये हमेशा नल हाइपोथेसिस, नल मतलब मैंने बताया खाली, नल को आप नो से याद रख सकते हो। नो मतलब ए और बी कभी बराबर नहीं हो सकते।
ये इसमें बोला जाता है, ठीक है, इसमें ये बोला जाता है कि एक बॉक्स कभी भी दूसरे बॉक्स के बराबर नहीं हो सकता। तो कभी भी दो चीजों के बीच में अगर नहीं की बात आती है कि इनके बीच में कभी भी रिलेशन नहीं हो सकता, that is the null hypothesis. It should be rejected during hypothesis testing. तो इसको हम रिजेक्ट कर सकते हैं जब हाइपोथेसिस को टेस्ट किया जा रहा होता है। There will be no change in the dependent variable due to manipulation in independent variable. अब देखो, इसमें पहले ही स्टेटमेंट में कहा गया है कि दो चीजों के बीच में कभी भी रिलेशनशिप नहीं होता, वो कभी बराबर नहीं होते। अब वो रिलेशन ही नहीं है, वो बराबर ही नहीं है, तो एक में अगर हम चेंजेस कर भी देते हैं तो उसका असर किसी दूसरे में नहीं पड़ता। ए में अगर मैं चेंजेस करके ए प्लस ए भी कर देती हूँ तो बी को इसका फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि नल हाइपोथेसिस बोलता है कि ये दोनों में आप जितनी मर्जी वैल्यू ऐड कर दो ये कभी बराबर हो ही नहीं सकते। तो यही इस वाले पॉइंट में मैंने अभी बताया आपको। स्वतंत्र चर में हेरफेर के कारण आश्रित चर में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। सो स्टूडेंट्स, अगर ये सेशन आपको पसंद आ रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए ताकि मैं भी मोटिवेटेड रहूं और लगातार आप लोगों के लिए इस तरीके के सेशंस लेकर आती रहूं। जैसे आप लोगों की रिक्वेस्ट पे आज मैंने रिसर्च का हाइपोथेसिस टॉपिक कवर किया है। इसके अलावा टोटल टेन यूनिट्स में से कोई भी टॉपिक अगर ऐसा है जिसमें आपको कंफ्यूजन है, आप उसको ट्रिक्स के साथ या इजी लैंग्वेज में समझना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं जल्दी से जल्दी आपके रिक्वेस्ट को पूरा कर दूंगी। So it states results are due to chance and are not significant in terms of supporting the idea being investigated. ये नल हाइपोथेसिस ये बताता है कि परिणाम जो है वो संयोग के कारण है और जांच किए जा रहे विचार का समर्थन के संदर्भ में महत्वपूर्ण ये बिल्कुल भी नहीं होता। दूसरा आता है alternative hypothesis. It is also called research hypothesis. तो देखो अब इस टॉपिक का नाम भी है रिसर्च हाइपोथेसिस, ठीक है। तो आपने ये नहीं समझना कि सिर्फ हाइपोथेसिस की बात हो रही है। रिसर्च हाइपोथेसिस मतलब alternative hypothesis. It states that there is significant relationship between two variables. ये हमें बताता है कि दो जो चर होते हैं उनके बीच में रिलेशन होता है। A is equal to B होगा, एक बॉक्स हमेशा दूसरे बॉक्स के बराबर होगा। अगर इसमें हम क्या करते हैं, एक चीज में बदलाव लेकर आते हैं तो उसका असर दूसरे में जरूर पड़ेगा। वो कैसे? अभी मैं बोल रही हूँ दो बराबर है दो, ठीक है। तो वैकल्पिक पर, परिकल्पना कहता है कि दो हमेशा दो के बराबर है। अगर मैं एक में बदलाव कर देती हूँ, एक को मैंने दो प्लस एक इज इक्वल्स टू दो, तो उसका असर दूसरे पे तो पड़ेगा ही, है ना। और नल हाइपोथेसिस यही बोलता है कि दो कभी भी दो के बराबर नहीं होगा। इस तरीके से चीजें होती हैं।
It states that the results are not due to chance, due to by chance and they are significant. इसमें बोला जाता है कि जो रिजल्ट आते हैं वो बाय चांस ही आ जाते हैं, लेकिन वैकल्पिक बोलता है कि परिणाम संयोग के कारण नहीं होते, उसकी पूरी जांच एक प्रॉपर सीक्वेंस के साथ की जाती है। ठीक है, सो अब देखो यहाँ पर हाइपोथेसिस के चार प्रकार हैं, डिस्क्रिप्टिव, नल, एक्सप्लेनेटरी और ऑल्टरनेटिव। ठीक है, सो इसमें देखो डिस्क्रिप्टिव वर्णनात्मक में मैंने आप लोगों को बताया विषय का वर्णन या परिभाषित करना, एम टू डिस्क्राइब और डिफाइन द टॉपिक, वो होता है डिस्क्राइब करना, वो तो पता ही है, डिस्क्राइब करना डिस्क्रिप्टिव हाइपोथेसिस ही होगा। Null hypothesis predict no effect और नो रिलेशनशिप बिटवीन वेरिएबल्स, ये हमने अभी पढ़ा। एक्सप्लेनेटरी एक्सप्लेन कर रहा है चीजों को, aims to explain why particular phenomena work in the way that they do. Explanatory परिकल्पना जो होती है ये क्या करती है कि ये बताती है कि पर्टिकुलर फिनोमिना हुआ है, ये क्यों हुआ है, कैसे हो गया, इसके पीछे कारण क्या था। ऑल्टरनेटिव यानी कि विकल्प क्या बोलता है, it provide a chance of discovering new theories. Alternative solution, जैसे किसी प्रॉब्लम में फंस गए उससे बाहर नहीं निकल पाए तो उसका एक अल्टरनेटिव सॉल्यूशन भी होना चाहिए, वही ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस बोलता है कि ये हमें नई थ्योरी को डिस्कवर करने का एक मौका भी देता है। Hypothesis testing is main concept of which type of research? So hypothesis testing सबसे ज्यादा एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में ही होती है। ठीक है, इसके बाद आते हैं कुछ टेस्ट के बारे में। हाइपोथेसिस की जांच करना बहुत जरूरी है। अगर आप लोग कोई आपको देखो कोई भी अगर आपको एक आइडिया देता है, आप डायरेक्टली उस आइडिया पे काम करना शुरू तो नहीं कर देते हो, आप क्या करते हो उस आइडिया को पहले सोचते हो, समझते हो, यानी कि उसको टेस्ट करते हो। तो वैसे ही रिसर्च में हाइपोथेसिस के मल्टीपल, अ, जो है हम लोगों को टेस्ट करने होते हैं। एग्जाम्पल के साथ देखते हैं। If a researcher has to test a hypothesis whether the difference between the means of two groups is significant, he or she will use what. एक रिसर्चर को चेक करना है कि दो ग्रुप्स में रिलेशनशिप है या नहीं, तो वो क्या टेस्ट करेंगे, वो स्टूडेंट्स का टी टेस्ट करेंगे। सो टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, टी टेस्ट होता है, एक हमारे पास जी टेस्ट होता है, ठीक है, ची स्क्वायर टेस्ट होता है, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है। सो स्टूडेंट्स टी टेस्ट की ये एज इट इज डेफिनेशन है। अब आते हैं एरर। तो हाइपोथेसिस में दो प्रकार के एरर होते हैं, टाइप वन और टाइप टू एरर। ठीक है, सो टाइप वन एरर चलो उसको बाद में देखते हैं। ठीक है, so hypothesis testing use sample data to make inference about the properties of population study. Simple सी डेफिनेशन है। अब टाइप वन एरर क्या होते हैं, when the null hypothesis is true, जब नल हाइपोथेसिस एच जीरो बिल्कुल ट्रू होगा ठीक है, और वो सत्य था लेकिन फिर भी हमने क्या कर दिया, उसको रिजेक्ट कर दिया, तो वो टाइप वन एरर हो जाएगा। इसको आपने ऐसे याद रखना है। नल हाइपोथेसिस बिल्कुल ट्रू था, हमें उसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए था, सही था तो एक्सेप्ट हो जाता ना, लेकिन हमने क्या कर दिया, उसको गलती से रिजेक्ट कर दिया, तो हमारा टाइप वन एरर आ जाता है। This probability to make a type one error is alpha, which is the level of significance you set for your hypothesis testing. तो ये होता है टाइप वन एरर। देखो इसमें क्वेश्चन ही ऐसा आता है, when a researcher reject the true null hypothesis. इसमें बोला है नल हाइपोथेसिस ट्रू था लेकिन रिसर्चर ने उसको रिजेक्ट कर दिया इन हिज और her study and accept the alternative hypothesis. अब दिखती सी बात है, अगर हम लोग नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, हम ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है। And accept the alternative hypothesis, what type of error is likely, तो वो होगा टाइप वन। अब देखो इसमें बताया हुआ है decision based on the samples. अगर नल हाइपोथेसिस एच जीरो होता है नल हाइपोथेसिस, अगर नल हाइपोथेसिस सत्य है और हमने उसको रिजेक्ट कर दिया तो टाइप वन एरर है। वहीं अगर नल हाइपोथेसिस सत्य है और हमने उसको फेल कर दिया, मतलब रिजेक्ट नहीं किया, एक्सेप्ट कर लिया। थोड़ा सा कंफ्यूजन देने के लिए यहाँ पर फेल टू रिजेक्ट लिखा है, फेल टू रिजेक्ट, रिजेक्ट नहीं किया मतलब एक्सेप्ट कर लिया। तो नल हाइपोथेसिस को अगर हमने एक्सेप्ट कर लिया, इसका मतलब है कि करेक्ट डिसीजन हमारा है। Same goes for this statement कि अगर हम लोग नल हाइपोथेसिस को, नल हाइपोथेसिस अगर फॉल्स है और हमने उसको रिजेक्ट नहीं किया, फॉल्स है और हमने एक्सेप्ट कर लिया, तो टाइप टू एरर होता है। जब वो ट्रू था और हमने एक्सेप्ट कर लिया तो सही डिसीजन है, और ट्रू था हमने रिजेक्ट कर लिया तो टाइप वन एरर आ गया, ठीक है। वहीं अगर नल हाइपोथेसिस हमारा फॉल्स था, हमने उसको, वो फॉल्स था, वो गलत था, लेकिन हमने उसको एक्सेप्ट कर लिया तो ये आ गया टाइप टू एरर, और फॉल्स था यानी कि झूठा था और हमने उसको रिजेक्ट कर दिया तो हमारा डिसीजन बिल्कुल करेक्ट था। तो ये सिंपल से तरीके से मैंने आपको बता दिया। स्टूडेंट्स ने अलग से हमें ये चार्ट भेजा था कि इसमें उनको कंफ्यूजन है, तो आई होप अब आप लोग समझ चुके हो कि इस टेबल को कैसे देखना है, कैसे याद रखना है और कैसे एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। अभी भी कोई डाउट होगा कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। बस ये याद रखिए कि अगर हम टाइप वन, अगर हम लोग नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं तो डेफिनेटली हम लोग ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करेंगे ही करेंगे। Okay, so thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.